Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये वीडियो एमसीसी के Security money के रिफंड के रिगार्डिंग है। काफ़ी सारे स्टूडेंट ने कमेंट्स किया है कि एमसीसी की काउंसलिंग के लिए Security money जो जनरल कैटेगरी के लिए ten thousand rupees, OBC S C S T के लिए फाइव थाउजेंड रुपीज़ और डीम्ड के लिए टू लाख रुपीज़ डिपॉजिट हुआ था, वो अभी तक रिफंड नहीं हुआ है। वो कब तक रिफंड होगा? मैंने एमसीसी के कॉल सेंटर पर जब कॉल करके इसके बारे में पूछा तो उन्होंने बताया कि पहले नोटिस आएगा, उसके बाद एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट एमसीसी की वेबसाइट पर पब्लिश होगी और उसके बाद में 15 डेज के अंदर अंदर कैंडिडेट का रिफंड आ जाएगा। ये लेट इस कारण हो रहा है क्योंकि पहले एडमिशन की लास्ट डेट फिफ्टींथ जनवरी थी, इसको बढ़ाकर एटीन्थ फरवरी कर दिया था। इस कारण रिफंड का प्रोसेस काउंसलिंग ओवर होने के बाद ही स्टार्ट होता है। हमने प्रीवियस ईयर में देखा है कि ये जो प्रोसेसिंग का समय है काउंसलिंग ओवर होने के बाद, ये 40 से 45 डेज के अंदर अंदर रिफंड आ जाता है। तो हम मान के चलते हैं कि थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले पहले ये आपका रिफंड आ जाएगा। ट्वेंटी मार्च तक नोटिस आ जाएगा और एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट आने की पूरी पूरी संभावना है। और हम प्रीवियस ईयर को देखते हुए ये कंफर्म मानते हैं कि ये जो रिफंड है वो थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले पहले आ जाएगा। इसके बारे में आप और जानकारी चाहते हैं तो आप भी एमसीसी के कॉल सेंटर पर कॉल कर सकते हैं। इसके toll free number one eight double zero one zero two seven six three seven और phone number zero one two zero four zero seven three five double zero है। इस पर आप मंडे टू सैटरडे सुबह नौ बजे से शाम छः बजे तक कॉल कर सकते हैं। संडे को ऑफ रहता है। तो आप भी अभी रिफंड के इंतज़ार में हैं तो ये मार्च एंड तक यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले पहले आपके अकाउंट में आने की पूरी पूरी संभावना है, जिस अकाउंट से आपने पे किया था। जैसे ही एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट आ जाएगी, इसका नोटिस आ जाएगा और रिफंड इनिशिएट हो जाएगा, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।